Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter atoms. और आज के इस चैप्टर में, आज के इस टॉपिक के अंदर में, आज के इस लेक्चर के अंदर में हम लोग बात करने वाले हैं spectral lines of hydrogen atom. Spectral lines of hydrogen atom. हालांकि मैं आपको बता दूं already you are familiar with this diagram, लेकिन ये जो डायग्राम बन रहा है इस डायग्राम को और थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, एलेबोरेट करने की कोशिश करेंगे। कुछ बेसिक बेसिक चीजें, मतलब वेवलेंथ हम लोग यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। बीच की वेवलेंथ को आप लोग कैलकुलेट करना है, लेकिन मेन मेन जो आती हैं सीरीज लिमिट करके एक वर्ड आएगा, मिनिमम वेवलेंथ, मैक्सिमम वेवलेंथ, ये वर्ड्स यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। तो उन मिनिमम और मैक्सिमम के वर्ड्स के लिए हम लोगों को क्या है ना कि सारी कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। सो इसी के साथ में यहाँ पर हमारे पास में स्टार्ट होता है। सो आप लोग हेडिंग क्या डालेंगे, हेडिंग तो आप डालेंगे भैया simple C, spectral lines of spectral lines of hydrogen atom, spectral lines of hydrogen atom. अच्छा, अब देखो ये जो spectral lines of hydrogen atom जब मैं लिख रहा हूं तो इसका मतलब है मैं यहां पर एक फॉर्मूला यूज कर रहा हूं, वो है वेवलेंथ का फॉर्मूला, और वो फॉर्मूला है वन बाई लैम्डा बराबर R into Z square one by N one square minus का वन बाई एन टू का स्क्वायर। और मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं इस फॉर्मूले में एन वन एन टू कैसे भी ले लो, बस आपको यहां पे ध्यान में क्या होना चाहिए कि कौन सा लोअर वाला है और कौन सा अपर वाला है। जो एन वन है वो आपका लोअर है और एन टू वाला जो है वो हायर साइड में है, हायर ऑर्बिट है। बस इतना आपको मेनली पता होना चाहिए। अब यहां पर एक बात देखिए, मैं जो भी बता रहा हूं वो हम लोग कैलकुलेशन करने वाले हैं हाइड्रोजन के लिए, और फॉर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के लिए यदि मैं बात कर रहा हूं तो मैं सीधी सीधी बात करूंगा Z is equals to one, तो आपके पास में बचेगा one by lambda is equals to R into one by N one square minus का one by N two square. आप लोग जानते होंगे आर को कहा जाता है रिडबर्ग कांस्टेंट, ठीक है, क्या बोला जाता है, आर को रिडबर्ग कांस्टेंट कहा जाता है। और इसको इसी फॉर्मेट में आप लोगों को याद रखना है। बाद में हम लोग, मैं वन बाई are की वैल्यू आपको बता दूंगा, नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉम होती है, तो वो आप लोग पुट करके सॉल्व कर पाएंगे। बाद में बताऊंगा, ऐसे बोला था ना मैंने, ओके चलो कोई बात नहीं, निकल गया मुंह से, बता दिया, चलो ठीक है। कैलकुलेट कैसे करनी है, रिडबर्ग कांस्टेंट की वैल्यू पुट कीजिए one point zero nine into ten power seven, और इसे रेसिप्रोकल लेके सॉल्व कर लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो कई जगह हो सकता है आपको नौ सौ ग्यारह लिखा हुआ मिले, नाइन वन वन, कई जगह नाइन वन टू, जो भी मिल जाए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नाउ अब हम लोग सबसे पहले देखो यहां पर सबसे पहले कौन सी है, ये है लाइमन। अब देखो जब लाइमन लिखा है तो उसके नीचे क्या लिखा है, अल्ट्रा वायलेट। इसका मतलब यह है कि Lyman series जो है वो अल्ट्रा वायलेट में लाई करती है। अल्ट्रा वायलेट जो रीजन होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का, उसके अंदर में जो अल्ट्रा वायलेट रीजन है वहां पर होती है कौन सी, लाइमन। बामर आपकी विजिबल रीजन में होती है, पाश्चन, ब्रैकेट, फुंड जो है वो इंफ्रारेड रीजन में होती है। ये पता होना चाहिए क्योंकि कई बार डायरेक्टली इसके ऊपर में भी क्वेश्चन बन जाता है। सो स्टार्ट करेंगे हम लोग। सबसे पहले हमारा कौन सी सीरीज आती है, वो आती है Lyman series. कौन सी सीरीज आ रही है, मैंने बोला भैया ये है हमारे पास में Lyman series. अच्छा भैया देखो, जैसे ही मैंने यहां पर वर्ड लिख दिया Lyman series, तो Lyman series लिखते ही मेरे लिए एक बात फिक्स हो गई, वो है कि N one is equals to one हो गया। क्यों? क्योंकि आपका इलेक्ट्रॉन जो है Lyman series तभी मिलेगी जब आपका इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट में आ रहा है। कहां से आ रहा है वो हमें मतलब नहीं है। आप देखिए लाइमन के लिए यहां से टू से जंप करके आया, थ्री से आया, फोर से आया, फाइव से आया, सिक्स से आया, सेवन से आया, इन्फिनिटी से भी आया, सब जगह से आ रहा है। तो भैया ये है आपकी Lyman series. तो Lyman series के लिए एन वन बराबर वन क्या हो गया, फिक्स हो गया। तो अब आप इस फॉर्मूले को, जो आपने फॉर्मूला सीखा है वन बाई लैम्डा बराबर R into one by N one square minus का वन बाई एन टू का स्क्वायर, ये हो गया। इसके अंदर में एन वन की वैल्यू वन हो गई, तो ये आ गया वन बाई लैम्डा बराबर R into one by one square minus का वन बाई एन टू का स्क्वायर। ठीक है, ये इतना आ गया। अब यहां पर देखिए हमारे पास में इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं। एक क्वेश्चन बनता है मैक्सिमम वेवलेंथ के लिए और एक क्वेश्चन बनता है मिनिमम वेवलेंथ के लिए। कौन कौन से क्वेश्चन बोला मैंने? एक बनेगा मैक्सिमम वेवलेंथ के लिए और एक बनेगा मिनिमम वेवलेंथ के लिए। सवाल है ये जो हम लोग यहां पर थियोरेटिकली निकाल रहे हैं डेटा, वही क्वेश्चंस भी हैं। तो भैया for maximum wavelength, for maximum wavelength, maximum wavelength यदि जब कभी भी आपसे पूछा जाए मैक्सिमम वेवलेंथ, तो भैया ये मैक्सिमम वेवलेंथ तब निकल के आती है when electron jumps, when electron jumps from next higher level, next higher level। इसका मीनिंग समझ लीजिए भैया। देखो एक बार मैं लिख रहा हूं फॉर मैक्सिमम वेवलेंथ, अगली बार मैं सिर्फ डेटा पुट करूंगा। तो मैक्सिमम वेवलेंथ कब निकल के आती है? जब आपका इलेक्ट्रॉन नेक्स्ट हायर लेवल से जंप करता है। मतलब जैसे Lyman series के लिए एन वन बराबर वन हो गया, तो मैक्सिमम वेवलेंथ यदि निकालनी है तो N two will be equals to two.
और सिर्फ वेवलेंथ पूछा है तो एन टू की वैल्यू टू थ्री फोर कुछ भी हो सकती है। अभी एन टू की वैल्यू डिसाइडेड नहीं है, लेकिन यदि मैंने मैक्सिमम वेवलेंथ ये वर्ड यूज कर दिया है तो एन टू की वैल्यू क्या आएगी, टू आएगी। और यदि मैं मिनिमम वेवलेंथ बोलता हूं तो उसको भी लिख लेते हैं हम लोग लगे हाथों। यहां पर मैंने बोला for minimum wavelength, for minimum wavelength, तो आपके पास में आएगा क्या, ये कब बनती है, when electron jumps, जब आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो जंप करता है कहां से, अनंत से, फ्रॉम इंफिनिटी। इंफिनिटी से यदि आपका इलेक्ट्रॉन ने जंप किया है तो भैया उस समय आपको मिनिमम वेवलेंथ मिलती है, ठीक है, ओके। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि अब देखो मिनिमम वेवलेंथ के लिए हम लोग फॉर्मूला निकाल के रख लेते हैं, चाहिए तो आप लोग मैक्सिमम के लिए भी निकाल सकते हो, ऐसा नहीं है कि नहीं निकाल सकते। तो एक काम कर देता हूं, उनके लिए भी अलग अलग फॉर्मूले बता देता हूं। Basically those will be numerical and nothing else, ठीक है, ओके। तो चलो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं वन बाई लैम्डा मिनिमम, और ये सारी कहानी आपको हाइड्रोजन के लिए निकालनी है। R is equals to one by one by one square minus one by infinity का स्क्वायर। वन बाई इंफिनिटी का स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, जीरो। ओके, मैंने यहां पर ये नहीं लिखा ना, ओके, तो यहां पर एन ले लीजिए, उससे क्या हो जाएगा कि किसी भी सीरीज के लिए आप निकाल पाओगे, किसी भी सीरीज के लिए निकाल पाओगे। तो यहां पर आएगा वन बाई लैम्डा मिनिमम बराबर R into one by n square. Take the reciprocal and solve, तो आप पाएंगे कि lambda minimum will be equals to, ये इधर जाएगा ये इधर जाएगा, तो ये आएगा एन स्क्वायर बाई are. क्या आएगा, n square by R will be the formula for lambda minimum. Clear है? और वन बाई are की वैल्यू मैंने नाइन वन टू तो बताई हुई है, वो उसका हम लोग बाद में इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, ओके। इसी प्रकार से काम कर लीजिए, तुरंत ही तुरंत में हम लोग मैक्सिमम वेवलेंथ का भी फॉर्मूला निकाल के रख लेते हैं, बाद में काम आ जाएगा। हो सकता है कई बार इस पे ही सवाल आ जाए। तो one by lambda maximum will be equals to one by R upon one by n square minus one by next higher level, मतलब one by n plus one square. ये समझ में आया एन प्लस वन कहां से लिखा मैंने, एन प्लस वन, क्योंकि देखो लैम्डा मैक्सिमम मैंने बोला है कि वेवलेंथ मैक्सिमम तब मिलती है जब आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो नेक्स्ट हायर लेवल, यदि मैं एन में कूद रहा हूं तो कहां से कूदा होगा, एन प्लस वन से। टू में कूद रहा है तो कहां से, थ्री से। थ्री में कूद रहा है तो कहां से, फोर्थ से। क्लियर है? ओके, चलो अब इसको जरा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ये आएगा one by lambda maximum R, L C M लोगे तो देखो ये आएगा n square into n plus one का होल स्क्वायर, और इधर में बचेगा एन प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस का एन स्क्वायर। सो <coughs> यहां पर जरा ब्रैकेट को सॉल्व कीजिए, ये आएगा कितना, एन स्क्वायर प्लस का वन प्लस का टू एन माइनस का एन स्क्वायर, और नीचे में एन स्क्वायर प्लस का एन एन प्लस वन का whole square as it is चलने दीजिए। अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे कुछ कैंसलेशन हो रहा है, देखो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कटेगा तो ऊपर बचेगा टू एन प्लस वन। तो आप देखिए क्या बच रहा है, आपके पास में बच रहा है one by lambda max is equals to R into two n plus का वन, और नीचे आ रहा है n square into n plus one का whole square. Take the reciprocal, you will get lambda maximum बराबर n square into n plus one का whole square upon R into two n plus one. Clear है क्या? मैंने ये सही निकाल लिया है formula, n square into n plus one का whole square upon R into two n plus का वन। क्लियर है? चलो अब हम लोग अपने Lyman series की बात कर रहे थे, वही चर्चा कंटिन्यू करते हैं। तो फॉर Lyman series, अब देखो ध्यान दीजिए, Lyman series की बात चल रही है और किसके लिए Lyman series लिख रहे हो आप, हाइड्रोजन के लिए लिख रहे हो। मैंने बोला सही है, तो वन बाई लैम्डा बराबर R into one by one square minus one by n two square, सही है क्या, एन वन स्क्वायर और one by n two square, clear है। लाइमन के लिए आपने एन वन को वन ले लिया है, क्लियर है। अब देखो मैंने बोला कि यदि इफ, ये किधर चला गया, मिट गया क्या सब कुछ, अरे बाप रे ऐसा कैसे हो गया, चलो कोई बात नहीं, मैं वापस से लिख देता हूं, क्या दिक्कत है, फॉर्मूला तो याद है ना मुझे, ऐसा थोड़ी है कि one by n one square minus का one by n two square, ठीक है, ओके। अब Lyman series के लिए एन वन तो मेरा वन हो गया। अब देखो यहां पर अलग अलग तरह की वेव फॉर्म निकालेंगे हम लोग। मैंने बोला कि पहली condition, when electron jumps from when electron jumps from n is equals to two, या ऐसे लिखा रहेगा when electron jumps from first excited state। अब देखो ये चीजें आपको याद होनी चाहिए भैया, क्या n is equals to two का मतलब क्या है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। तो चलो पुट कर दो वैल्यू को और सॉल्व करो, तो आपके पास में आएगा वन बाई लैम्डा बराबर R into one by one square minus one by two का स्क्वायर। सो देखो वन माइनस का वन बाई फोर आएगा यहां पर, बराबर है कि नहीं, तो क्या आएगा देखो यहां पर, यहां पर आएगा are into one minus का वन बाई फोर, और one minus one by four करोगे तो थ्री बाई फोर। तो ये क्या हो रहा है आज, सब छप क्यों रहा है, अब ये मिट नहीं रहा है।
तो मेरे पास में क्या था यहां पर, one by one by lambda बराबर R into three by four. So taking reciprocal lambda will be equals to four R by three, नहीं सॉरी लैम्डा इधर जाएगा ये इधर जाएगा, तो four by three R, R नीचे आएगा हमेशा, ठीक है। तो ये आया फोर बाई थ्री are. अब इसकी वैल्यू को निकालो तो ये आएगी आपके पास में फोर बाई थ्री इंटू नौ सौ बारह, फोर बाई थ्री इंटू नौ सौ बारह करोगे तो कितना आएगा, तीन से काटोगे तो ये आएगा थ्री हंड्रेड एंड फोर, चार से करोगे तो बारह सौ सोलह एंगस्ट्रॉम, कितना आएगा one two one six angstrom. अच्छा एक बात बताओ, ये लैम्डा मिनिमम निकाला है कि मैक्सिमम निकाला है? तो मैं आपको बता दूं अभी से ही कि भैया ये लैम्डा मैक्सिमम है। कैसे पता लगा? क्योंकि आप वन और टू, टू से वन में जंप कर रहे हो। अच्छा एक बार इन, उसके लिए निकाल लेते हैं मिनिमम वाली कितनी आ रही है। तो फॉर मिनिमम आप क्या करोगे, तो आपने लिखोगे वन बाई लैम्डा बराबर R into one by one square minus one by infinity का स्क्वायर। क्लियर है? आपने बोला बिल्कुल सही बात है। तो ये आएगी वन बाई लैम्डा बराबर आर। क्लियर है? क्योंकि वन बाई वन मतलब one minus one by infinity, one by infinity मतलब जीरो, तो वन माइनस जीरो मतलब आएगा कितना, वन। तो आपके पास में देखो यहां पर चाहिए तो मैं लिख देता हूं कई लोगों के लिए वन माइनस का जीरो, तो वन माइनस जीरो मतलब वन, वन इंटू are मतलब आर, तो वन बाई लैम्डा आया आर, तो lambda will be equals to one by R और वन बाई are की वैल्यू होती है नौ सौ बारह, तो ये हो गया लैम्डा मिनिमम। तो लैम्डा मिनिमम, अब देखो ध्यान से देखिए, लैम्डा मिनिमम आ रहा है आपके पास में नौ सौ बारह और लैम्डा मैक्सिमम आ रहा है आपके पास में one two one six angstrom. Clear है या नहीं है बताओ फटाफट से। तो आपने बोला क्लियर होना ही चाहिए। अब यहां पर क्या होता है ना, कई बार एक और सवाल इसके अंदर में बनता है, वो होता है ratio of maximum to minimum, ratio of maximum to minimum. तो भैया हम देखो क्या करते हैं कि लैम्डा मैक्सिमम जो आया था वो आया था फोर बाई थ्री are और ये आया था वन बाई are, दोनों का रेशियो ले लेते हैं हम लोग जरा फटाफट से। तो आप लोगे तो क्या लिखोगे, lambda maximum divided by lambda minimum बराबर ये आएगा कितना, कितना था यहां पे, Four by three R divided by one by R, मतलब आंसर आया फोर बाई थ्री। कितना आंसर आ रहा है, फोर बाई थ्री आंसर आ रहा है। क्लियर है? अब देखो ये मैंने यहां पर ऐसी बिल्कुल ये सारा डेटा निकाल के आपके पास में अवेलेबल होना चाहिए। ये मैंने Lyman series के लिए कर रहा हूं। अच्छा एक काम करते हैं, हम लोग फॉर्मूला देख लेते हैं, lambda maximum upon lambda minimum का फॉर्मूला कैसे डिराइव किया जा सकता है। तो देखो लैम्बडा मैक्सिमम का फॉर्मूला आया था आपके पास में n square into n plus one का whole square divided by two n plus का वन इंटू are, और लैम्बडा मिनिमम का फॉर्मूला आया था आपके पास में एन स्क्वायर बाई are. सही लिखा है मैंने फॉर्मूला, देख लीजिए। ओके, अब इनको आपस में कर दीजिए डिवाइड। आपस में डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा, इस आर से ये वाला आर तो कट जाएगा। मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। ओके यार ये कट नहीं रहा है, नहीं कटेगा, ये वाले एन स्क्वायर से ये वाला एन स्क्वायर कट जाएगा। ओके तो बचेगा कितना, कैसे कट रहा है वो समझाऊं क्या, एक काम कर देता हूं वो समझा देता हूं भैया, नहीं कई लोगों को पता नहीं लगेगा। ठीक है, तो देखो क्या होगा, सबसे नीचे वाला जाएगा ऊपर और ये बीच वाले आपस में आ जाएंगे। मैंने बोला बिल्कुल ठीक। तो आपने लिखा, तो आपने लिखा क्या लिखा, n square into n plus one का whole square into r divided by two n plus one into r into n square. अब तो सही है भैया, अब तो राजी हो, काट दो, आर से आर कट जाएगा, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कट जाएगा, मतलब आपके पास में आंसर आएगा एन प्लस वन का whole square divided by two n plus one. Clear है? This is the lambda maximum upon lambda minimum का रेशियो। अब यहां पर क्या है, आपको एक वर्ड लिख के मिलेगा। क्या वर्ड लिख के मिलेगा कि भैया Lyman series के लिए चाहिए तो आप n की जगह वन पुट कर दोगे, n की जगह वन पुट कर दोगे। पुट करके देखो तो वन प्लस वन कितना हो गया, टू, टू का स्क्वायर फोर, अपॉन में n की जगह वन रखो, two into one two plus one three, तो क्या फोर बाई थ्री आया? मैंने बोला बिल्कुल सही बात है, फोर बाई थ्री आ चुका है। तो ये मैंने पूरा Lyman series के लिए किया है। और Lyman series जो है वो आपकी आ हाँ हाँ कौन से रीजन में होती है, Lyman series अल्ट्रा वायलेट में। Lyman series कहां होती है, अल्ट्रा वायलेट रीजन में। क्लियर कहानी? ओके चलो अब एक और निकाल लेते हैं Lyman series में। अब देखो मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, यहां पर क्वेश्चन ऐसे है, an electron jumps from, simple सवाल है, jumps from n equals to, ऐसे नहीं लिख रहा हूं मैं, from second excited state, second excited state to first state, to first state, find wavelength. अच्छा आपको एक बात और पता होनी चाहिए, वेव नंबर करके भी पूछ लेते हैं, जो होता है one by r, sorry one by lambda, one by lambda की जो वैल्यू आती है उसे वेव नंबर बोला जाता है, ये पता होना चाहिए। यदि मैंने I think so मैंने कवर कर लिया है, लेकिन यदि नहीं भी है, गलती से भूल भी गया हूं, तो वन बाई लैम्बडा की जो वैल्यू निकल के आती है that is wave number. Wave number मतलब वन बाई लैम्बडा, खत्म। ओके चलो फाइंड वेव लेंथ तो करो, क्या लिखोगे? तो आपने लिखा वन बाई लैम्बडा बराबर, अच्छा ये अब इसमें Z square R one by N one square minus one by N two square. अब देखो यहां पर ये फॉर्मूला तो आपने लिख लिया, यदि कुछ भी नहीं बोला है तो इसका मतलब है कि वो हाइड्रोजन के लिए ही बात कर रहा है, तो Z तो वन हो जाएगा। अब आप वैल्यूज पुट करना चालू करोगे तो वन बाई लैम्बडा बराबर R into one by N one square. N one square क्या है, एन वन की वैल्यू क्या है? देखो यहां पर बोला गया है from second excited state to first state, तो ये एन वन टू है कि वन है, तो एन वन वन है, तो ये आएगा one by one square minus one by N two कितना है, तो भैया एन टू मतलब वो जहां से जंप कर रहा है, फ्रॉम वेयर, तो फ्रॉम वेयर क्या है, सेकेंड एक्साइटेड। अब यहां पर ध्यान देना, यहां पर है ना एक वर्ड यूज किया गया है जिसे बोला गया है एक्साइटेड। क्या वर्ड यूज किया गया है यहां पर, एक्साइटेड। और एक्साइटेड जब लिख देते हैं तो हम लोग क्या करते हैं भैया, एक नंबर को बढ़ा लेते हैं, मतलब ये जो सेकंड है इसकी जगह यहां पर आएगा थ्री का स्क्वायर, तो बस कहानी खत्म। वन माइनस का वन बाई नाइन करोगे तो इसका आंसर आएगा R into eight by nine. Take the reciprocal to solve it, तो आप लिखोगे लैम्बडा बराबर नाइन बाई एट are, मतलब नाइन बाई एट इंटू नौ सौ बारह। अब इसको सॉल्व करना है बेटा और आंसर आएगा एंगस्ट्रॉम में, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप सॉल्व कीजिए। बेसिकली मैं बता दूं ये Lyman series के अंदर का ही सवाल है। क्यों? देखो नौ नाइन बाई एट करोगे तो कितना आंसर आएगा, one point one two five, one point one two five answer आएगा, और इंटू नौ सौ बारह करोगे तो कुछ हजार के आसपास में आंसर आने लगेगा। सो नौ सौ बारह में इक्यानवे और जोड़ दिए, नौ सौ बारह में इक्यानवे जोड़े तो कितने आए, इक्यानवे दस एक सौ एक, मतलब एक हजार तीन एंगस्ट्रॉम के आसपास में आंसर आना चाहिए। क्लियर है? तो ये एक हजार जो है आ, ये किसके किसके बीच में है, नौ सौ बारह और बारह सौ सोलह, nine hundred twelve angstrom and one two one six angstrom के बीच में है। तो ये Lyman series का ही है। क्लियर है? श्योर है? चलो अभी हम लोग आगे बात कर लेते हैं, वो है आपकी Balmer series. For Balmer series, अब देखो ये जो डेटा है थोड़ा सा याद रह जाए तो अच्छी बात है, नहीं रहे तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, और कैलकुलेट करने के लिए वन बाई are को नौ सौ बारह करके करेंगे तो जल्दी आंसर आएगा। अदरवाइज कई लोग, मैं बताता हूं, कई जगह हम लोग को, कई जगह पे हम लोग क्या करते हैं कि आर की वैल्यू पुट करते हैं फिर उसको सॉल्व करते हैं, तो वो that will make it complicated rather than आप वन बाई are से सॉल्व कीजिए, वन बाई are को सीधा नौ वन नाइन वन टू लिख के दीजिए, ठीक है, जल्दी सवाल सॉल्व होगा। चलो आगे आ जाओ Balmer series के लिए। अच्छा Balmer series के लिए आपको चाहिए, मान के चलो लैम्बडा मिनिमम, Balmer series के लिए पहला काम है आपके लिए, देखो समय समाप्त होते चला जाएगा अदरवाइज। लैम्बडा मिनिमम निकालो फटाफट से, कैसे निकालोगे? तो आपने लिखना है लैम्बडा मिनिमम है मतलब आपको इलेक्ट्रॉन को जंप करवाना है कहां से, इन्फिनिटी से। तो आपने लिखा वन बाई, और Balmer series के लिए कितना आएगा, टू स्क्वायर माइनस का वन बाई इन्फिनिटी का स्क्वायर, तो वन बाई लैम्बडा मिनिमम बराबर कितना आएगा, R into one by four, R into one by four. So it implies lambda minimum बराबर आएगा फोर बाई are. कितना आ रहा है, फोर बाई are, मतलब four into nine one two, तो यह आएगा नौ चौक छत्तीस और बारह थ्री सिक्स फोर एट। सही लिखा है क्या मैंने, देख लो एक बार, three six four eight angstrom, और three six four eight angstrom मतलब ये विजिबल रीजन में पहुंच चुका है। क्लियर है, बारह चौबीस चौबीस अड़तालीस, three six four eight angstrom. Clear है। हो सकता है बुक्स में आपको ये value three six four six दे रखी हो, इतना देखो इतना चेंज चलता है, थोड़ा बहुत आता है चेंज तो चल जाता है, पर ज्यादा नहीं आना चाहिए। अच्छा दूसरा क्या निकालना है Balmer series के लिए, फटाफट देखो अब ये आपका काम है, अब तो आप यहाँ पे लेक्चर को पॉज कर सकते हो और खुद से करने बैठना है। अभी लैम्बडा मैक्सिमम निकालो, तो लैम्बडा मैक्सिमम लिखाओगे तो आएगा वन बाई लैम्बडा मैक्सिमम बराबर R into one by two का स्क्वायर माइनस वन बाई three का स्क्वायर। ठीक है, क्लियर है। तो आपने बोला बिल्कुल सही बात है sir ji, one by lambda maximum बराबर आएगा R into one by four minus one by nine. मैं एल सी एम यहीं पर लेकर सॉल्व करता हूं तो नौ चौक छत्तीस एल सी एम आएगा, नाइन माइनस का फोर, तो ये बचेगा फाइव। तो it imply lambda maximum will be equals to thirty six divided by five R. सही है क्या? और यहां पर देखिए thirty six divided by five R तो आ गया, तो आप लिखोगे thirty six by five multiply by नौ सौ बारह। ठीक है, पांच से काट लो इसको, पांच सात पैंतीस, सेवन पॉइंट टू, बहत्तर से मल्टीप्लाई करो, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, चौदह, बहत्तर और चार छिहत्तर, छियासी छः आठ, बहत्तर नौ नौ सौ अस्सी, नौ सौ दो, नौ सौ दो और आठ लिखोगे तो ये कितना हो जाएगा नौ सौ दस। कुछ गड़बड़ी कर बैठा हूं मैं पक्का श्योर, क्योंकि इतना बड़ा आंसर तो नहीं आना चाहिए था इसका। ओके, मैंने ऐड कर दिया, सब्ट्रैक्ट करना था, तो सात सौ बीस, सात सौ बीस में से गए बहत्तर, सेवन ट्वेंटी में से सेवेंटी टू सब्ट्रैक्ट करोगे, क्या बोल रहा हूं मैं, सात सौ बीस और सब्ट्रैक्ट कितना करना है बहत्तर, तो ये बच गया कितना आएगा सात सौ बीस, छः सौ पचास, साढ़े छः सौ, सत्तर गए, दो और कम करना है कि नहीं करना है? दो और कम करना है तो सिक्स फोर्टी एट और six forty eight plus eight करोगे तो कितना आएगा, six forty eight plus eight, अड़तालीस और आठ छप्पन, तो ये आएगा सिक्स फाइव सिक्स। तो देखो ये आंसर आ रहा है और एक पॉइंट लग जाएगा, तो six five six six point four, तो इसको आप लिख सकते हो approximately six five six six angstrom. देखो ऑलमोस्ट इतने ही क्लोज आंसर आपको मिलेंगे। अब हो सकता है आपको जहां पे बुक में आप देखो तो सिक्स फाइव सिक्स थ्री मिले, सिक्स फाइव सिक्स फोर मिले, सिक्स फाइव सिक्स फाइव मिले, सिक्स फाइव सिक्स सिक्स मिले या सिक्स फाइव सिक्स सेवन मिले, तो बहुत ही नजदीक आंसर आना चाहिए। कभी भी आपको ऑप्शंस में इतना क्लोज ऑप्शंस नहीं देगा, इस बात को ध्यान से समझ लीजिए, क्लियर बात है ये, ठीक है, श्योर है। तो लैम्बडा मिनिमम लैम्बडा मैक्सिमम निकाल लिया, इनका रेशियो निकाल लीजिए। अब देखो इनका जो रेशियो निकालोगे आप लोग तो कितना रेशियो आएगा, क्या मुझे इसको सॉल्व कर लेना चाहिए? तो देखो लैम्बडा मिनिमम है फोर बाई are और लैम्बडा मैक्सिमम है thirty six by five R. तो रेशियो किसका किसका लेना है आपको, हमेशा lambda maximum upon lambda minimum का रेशियो जनरली पूछते हैं, लेकिन वो उल्टा भी तो पूछ सकते हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। Lambda maximum thirty six by five R, thirty six divided by five R divided by four by R. तो यहां से आप कैंसलेशन करोगे तो देखो आर से आ, एक काम करता हूं, देखो ये ऊपर ऊपर चला जाएगा, ये बीच बीच वाले मिल जाएंगे, तो कितना आएगा thirty six into R divided by five R into four. चार से काटोगे नौ बार, आर से आर कट जाएगा, मतलब आंसर आएगा नाइन बाई फाइव। अच्छा, मैंने इसके लिए एक आपको फॉर्मूला भी सिखाया था ना, lambda maximum upon lambda minimum का क्या था, एन प्लस वन का whole square divided by two n plus one. Formula लिख देता हूं मैं यहां पर, कई बच्चे ऐसे होंगे जिनको याद नहीं आ रहा होगा फॉर्मूला। कौन सा फॉर्मूला सर जी, कब बताया था आपने सर जी? तो भैया आपने उस जगह स्क्रीन को आगे बढ़ा दिया होगा, इसलिए आपको पता ही नहीं लगा होगा कि ये फॉर्मूला हम लोगों ने सीख लिया है। अच्छा, हम बात कर रहे हैं Balmer series के अंदर, और Balmer series के लिए n की वैल्यू कितनी आएगी, टू। तो आपने रखना है टू, तो टू प्लस वन का whole square divided by two into two plus का वन, तो दो और एक तीन का स्क्वायर करोगे नौ, दो दो चार और एक पांच, so nine by five will be the answer. ठीक है, और Balmer series विजिबल सीरीज होती है, क्योंकि इस बामर ने ही तो देखा था सबसे पहले, तभी तो पता लगा। अब देखा मतलब विजिबल हुआ होगा उसको कहीं ना कहीं से, क्लियर है। तो ये विजिबल है, मैक्सिमम कितनी आ रही है six five six six point four और मिनिमम कितनी आ रही है three six four eight angstrom. तो इसके बीच की जो भी वेवलेंथ होगी वो विजिबल सीरीज के अंदर में होगी और वो बामर के अंदर में होगी। क्लियर है। चलो लाइमन खत्म, बामर खत्म। अब एक बात बताओ, क्या मुझे आगे इसकी सारी की सारी निकालनी चाहिए, यस और नो? पहले फटाफट बोलो।
हालांकि मैं डायरेक्ट निकाल सकता हूं, लाइमन के बाद में लाइमन आ गया, बामर आ गया, लाइमन बामर के बाद में कौन आता है, कौन आता है? पाश्चन की ब्रैकेट सीरीज याद होनी चाहिए, लाइमन, बामर, पाश्चन, ब्रैकेट और फुंड, सीरीज में याद होना चाहिए सीरियली। तो भैया तीसरे नंबर पे आता है आपका पाश्चन। हो सकता है स्पेलिंग थोड़ी इधर उधर हो जाए लेकिन भावना वही रहेगी, भावना नहीं बदलेगी, ये बात ध्यान रखिए। पाश्चन, पाश्चन का मतलब क्या है कि भैया एन वन बराबर तो आपका पक्का थ्री है और एन टू की वैल्यू क्या हो सकती है, फोर, फाइव, सिक्स और up to up to infinity. चलो फटाफट से सॉल्व करके दिखाइए क्या करते हैं मिनिमम और मैक्सिमम। बोलो मैक्सिमम कैसे निकालते हैं, एडजेसेंट से। तो वन बाई लैम्बडा मैक्सिमम बराबर R into one by three का square minus one by four का स्क्वायर, मतलब R into one by nine minus one by sixteen. तो ये आएगा R into nine into sixteen, L C M ले लीजिए तो ये आएगा सिक्सटीन माइनस का नाइन। सो सिक्सटीन नाइन का कितना होता है वन फोर्टी फोर। तो लैम्बडा मैक्सिमम की वैल्यू आएगी कितनी, one four four divided by seven R. कई बार ऐसे क्वेश्चन होंगे यहां पर आप लोगों को। अच्छा वन बाई are नौ सौ बारह पुट करना है, मल्टीप्लाई करना है, सॉल्व करना है, मैं नहीं करने वाला अभी, अभी नहीं करूंगा मैं। दो बार कर दिया, लाइमन के लिए करके दे दिया, बामर के लिए करके दे दिया, कुछ तो कैलकुलेशन खुद से करो। हाँ आंसर्स को आपस में वेरीफाई कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा भैया कि मेरा इतना आ रहा है, तेरा कितना आ रहा है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? ओके चलो फटाफट से लैम्बडा मैक्सिमम के बाद में लैम्बडा मिनिमम पे काम करो। फिर छप गया यार ये। ओके तो हमारे पास में लैम्बडा मिनिमम कैसे लिखाओगे, तो वन बाई लैम्बडा मिनिमम बराबर R into one by three का square minus one by infinity. अब कई देखो कई लोग ऐसे सोच रहे होंगे सर जब आपने लैम्बडा मिनिमम का फॉर्मूला लिखवाई दिया है डायरेक्टली तो आप उससे क्यों नहीं निकाल रहे हो, बार बार ऐसे क्यों कर रहे हो? तो उसका रीजन ये है कि भैया ये फॉर्मूला आप लोगों को याद हो जाए इसके लिए, क्योंकि वो तो शॉर्टकट है, हो सकता है उसमें गलती कर बैठो आप, लेकिन इसमें गलती नहीं होगी। तो यहां से देखो क्या आएगा, वन बाई लैम्बडा मिनिमम बराबर R by nine, so it implies lambda minimum will be equals to nine by R. वैसे भी लैम्बडा मिनिमम का फॉर्मूला क्या होता है, N square divide by R, तो थ्री स्क्वायर मतलब नाइन बाई are, सीधा सीधा मुझे मालूम है लेकिन मैं फिर भी जानबूझ के करवा रहा हूं। बोलो फटाफट से lambda maximum upon lambda minimum का रेशियो। तो लैम्बडा मैक्सिमम कितना आया था, one four four divided by seven R divided by nine by R. फटाफट से इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए, सबसे नीचे वाला जाएगा ऊपर, ये बीच वाले मिलेंगे तो कितना आएगा one forty four into R divided by seven R into nine. तो देखो तीन से काटोगे तो आर से तो आर कटने वाला है, तीन से ये कटेगा, नौ से कट सकता है क्या?
नौ एकम नौ, नौ छह चौवन कट जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन एंड नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, मतलब आंसर आएगा सिक्सटीन बाई सेवन। आंसर कितना आएगा? Sixteen by seven. Lyman हो गया, बामर हो गया, पाश्चन हो गया। इसके आगे कौन कौन सा बचा है? ब्रैकेट और फुंड। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं ब्रैकेट सीरीज पर। ब्रैकेट सीरीज में क्या आएगा कि भैया एन वन की वैल्यू तो श्योर हो गई फोर है, लेकिन एन टू की वैल्यू क्या आएगी? फाइव हो सकती है, सिक्स हो सकती है, सेवन हो सकती है और अप टू सो ऑन कुछ भी हो सकती है आगे। नाउ अब यदि मैं यहां पर बात करता हूं तो भैया सबसे पहले आप वन बाई लैम्बडा मैक्सिमम निकाल दीजिए मेरे लिए। तो क्या लिखोगे? R into one by four square minus का one by five square, R into one by four square मतलब sixteen minus one by twenty five. L C M लोगे तो कितना आएगा? ये आएगा sixteen into twenty five, twenty five minus का सिक्सटीन, पच्चीस में से सोलह गए तो बचेंगे नौ, तो ये आ रहा है नाइन are divided by इतना बड़ा नंबर। वैसे देखो तो पच्चीस पच्चीस दस ढाई सौ और ये आएगा कितना? डेढ़ सौ, चार सौ आएगा ये। ओके सो भैया लैम्बडा मैक्सिमम की वैल्यू कितनी आ रही है? तो ये आएगी four hundred divided by nine R. Again one by R को नौ सौ बारह पुट करना है और सॉल्व करना है। ठीक है, लैम्बडा मैक्सिमम निकाल के दे दिया, मैं ही सब निकाल के दे ही रहा हूं है ना, चलो कोई बात नहीं, आप भी क्या याद रखोगे किस दिलदार से पाला पड़ा है। लैम्बडा मिनिमम बोलो कितना आएगा? आर इंटू वन बाई, कौन सी सीरीज चल रही है ये? पाश्चन, मतलब four square minus one by infinity. So भैया लैम्बडा मिनिमम की वैल्यू बता दीजिए फटाफट से, आएगी कितनी? Sixteen by are. अगला स्टेप क्या होता है? टेक the ratio. तो आप लिखोगे lambda maximum divided by lambda minimum, कितना था भैया वो? Four hundred divided by nine R whole divided by sixteen by R. एक बात ध्यान रख लीजिए, यदि सवालों को आप जल्दी से जल्दी सॉल्व करना चाहते हैं तो ये सारा डेटा आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है वही दो तीन सवाल आपके जल्दी से सॉल्व हो जाएंगे। और ये आप सोचो कि आप इनको लिखे हो और एक जगह रटने चालू करो तो वो तो होने वाला है नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि भैया रटने से काम नहीं बनेगा, प्रैक्टिस से अपने आप याद हो जाएंगे। आर से आर कैंसिल करो, चार चौक सोलह, चार से काटोगे सौ, चार से काटोगे पच्चीस, तो आंसर आ रहा है twenty five by nine is the answer. Twenty five by nine is the answer. ये है आपकी ब्रैकेट सीरीज। इसके बाद में लास्ट में आपके पास में बचती है फुंड सीरीज। कौन सी बचती है? फुंड में पी साइलेंट, ठीक है, फुंड में पी साइलेंट, फुंड सीरीज है, मतलब यहां पर क्या होगा, क्लियर बात है, एन वन बराबर तो पांच होगा, ये तो श्योर है, और एन टू बराबर होगा छह सात और अप टू इन्फिनिटी। फिर से वही काम आपको करना है। देखो आज के लेक्चर में सीखने लायक ज्यादा कुछ नहीं था, एक फॉर्मूला बस मैंने बताया और ये प्रैक्टिस है अभी। ऑल these are numericals. अब एक बात ध्यान रखना, मैं बार बार बोलते जा रहा हूं, वन बाई are की वैल्यू नौ सौ बारह पुट करो, नौ सौ बारह इंटू सोलह करो, मिनिमम वेवलेंथ की वैल्यू मिल जाएगी। तो वो डेटा थोड़ा सा याद रह जाए तो अच्छी बात है, नहीं रहे तो कोई कोई ऐसा नहीं है कि कि भैया कि हार्ड एंड फास्ट रूल है कि मैंने आप बोल दिया कि याद करना है, उससे क्या थोड़ा सा आइडिया मिल जाता है कई बार आपको सवालों के अंदर में, ठीक है, और कुछ भी नहीं है। तो भैया फुंड सीरीज चल रही है, तो एन वन बराबर फाइव, एन टू बराबर छह सात आठ नौ दस इन्फिनिटी, तो वन बाई लैम्बडा मैक्सिमम बराबर आप लिखोगे R into one by five का square minus one by six का स्क्वायर, मतलब R into one by twenty five minus one by thirty six. L C M लोगे तो ये आंसर आएगा twenty five into thirty six, thirty six minus twenty five, तो ये आएगा eleven R by twenty five into thirty six, one by lambda maximum है ये। चलो टेक the reciprocal, तो भैया लैम्बडा मैक्सिमम आ रहा है आपका पच्चीस इंटू छत्तीस divided by eleven R, okay, पच्चीस ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ साढ़े सात सौ और पच्चीस ही डेढ़ सौ नौ सौ, मतलब lambda maximum will be equals to nine hundred divided by eleven R. अब वन बाई are की जगह नौ सौ बारह पुट करना और आपको आंसर मिल जाएगा। क्लियर है। अगला क्या है, लैम्बडा मिनिमम के लिए। अब देखो ऐसा लग रहा होगा मैं ज्यादा देर रुक नहीं रहा हूं एक स्क्रीन पे, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है यार, आराम से कर सकते हो। लो थोड़ी देर के लिए रख दिया, क्या फर्क पड़ा। ये तो कैलकुलेशन है जो आपका काम था, होमवर्क में देना चाहिए था बेसिकली मैंने, बट मैं करवा रहा हूं, ठीक है, क्यों, जिससे साथ ही साथ में मिलान हो सके। तो लैम्बडा मिनिमम के लिए एक सॉल्व कीजिए, तो आप लिखोगे वन बाई लैम्बडा मिनिमम बराबर R into one by five square minus one by infinity, मतलब लैम्बडा मिनिमम जो आने वाला है आपका वो आने वाला है कितना, twenty five divided by R, twenty five divided by R. Now अगला स्टेप है रेशो, तो आप लिखोगे lambda max upon lambda minimum, तो ये आएगा कितना, nine hundred divided by eleven R whole divided by twenty five by R. Ratio ले लीजिए नीचे से ऊपर और बीच बीच में, तो आएगा कितना, नौ सौ into R divided by eleven R into twenty five.
तो देखो कैंसलेशन करोगे तो क्या होगा, कैंसलेशन करने पर यहां पर बताओ फटाफट से, आर से तो आर कैंसल, पच्चीस से काटोगे पच्चीस चौका सौ, चार नाम छत्तीस, तो thirty six by eleven, so this will be the answer. तो lambda maximum by lambda minimum के सारे आंसर मैंने निकाल दिए, उनके उल्टे कर लेना, lambda minimum by lambda maximum का आंसर आ जाएगा। Lyman series ultraviolet region में है, Balmer series विजिबल में है, बाकी ब्रैकेट, पाशन और फुंड कहां पर है, इंफ्रारेड रीजन में लाई करती हैं। ये यहां पर इसकी कहानी है और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। All these are numericals and nothing else. जो भी मैंने यहां पर पढ़ाया सारे न्यूमेरिकल्स ही हैं वो, बस मैंने लास्ट में फाइनल आंसर नहीं निकलवाया, इतनी बात जरूर तय है। क्लियर है, श्योर हैं आप लोग? अच्छा, अब यहां पर एक पॉइंट और है, आ, वो ये है कि देखो अब इसमें जो सवाल बनते हैं वो बेसिकली इसी लेवल के सवाल होते हैं, कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट सवाल है नहीं, कोई Physics में कुछ नए आ जाएंगे ऐसा नहीं है। नाउ आ, एक पॉइंट और आता है यहाँ पर, वो आता है कि भैया कि explanation of second postulate by de Broglie, de Broglie explanation of, this is the last point, de Broglie explanation of Bohr's second postulate. Okay, चलो अब हम लोग जरा यहां पर बात करते हैं de Broglie explanation of Bohr's second postulate. Basically क्या है, तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि बोर का सेकंड पोस्टुलेट क्या है, क्या था बोर का सेकंड पोस्टुलेट। मैं आपको बता दूं, आपके एन सी ई आर टी में ये पॉइंट एक दिया हुआ है, आपको बस पढ़ना है, इस पे से क्वेश्चन आने की उम्मीद कमी रहती है, लेकिन क्या है ना, किसी के मन में शंका आ जाएगी ये क्या है, या इस पे हेडिंग पे ही क्वेश्चन बन गया कि सेकंड पोस्टुलेट को बोर के डी सेकंड पोस्टुलेट को किसने एक्सप्लेन किया था, तो डी ब्रॉगली ने किया था। मेनली देखो क्या है सेकंड पोस्टुलेट क्या है बोर का, बोर का सेकंड पोस्टुलेट कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन उन्हीं ऑर्बिट में चक्कर लगाते हैं जहां पर इनका एंगुलर मोमेंटम एम we are जिसे बोलते हैं, angular momentum M V R h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल होता है। ये बोर का सेकंड पोस्टुलेट था, तो इसमें तो कोई शंका है ही नहीं। लेकिन परेशानी क्या हो रही थी कि कई लोग इसको एक्सप्लेनेशन नहीं मिल पा रहा था, अच्छे से समझ नहीं पा रहे थे। तो उस समय क्या है कि भैया देखो, अब ये डी ब्रॉगली जो है वो इनके स्टूडेंट होंगे, है ना। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसको समझा थोड़ा सा और ये किया, और इससे पहले डी ब्रॉगली सर अपना हाइपोथेसिस दे चुके थे dual nature and radiation chapter में। कई लोग बोलेंगे इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है कि देखो डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस ऑलरेडी पढ़ा हुआ होता है हम लोगों को, कैसे कि जैसे लाइट ड्वेल नेचर होती है वैसे ही पार्टिकल का भी ड्वेल नेचर होता है, मतलब वेवलेंथ भी होती है और पार्टिकल नेचर भी होता है। तो वही ड्यूअल नेचर की बात चल रही है। तो मेनली उन्होंने आ, क्या कहा कि जब इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा होता है तो उसके साथ ही साथ में वहां पर वेव्स भी प्रोड्यूस हो रही होती हैं। अब ये जो वेव्स प्रोड्यूस होती हैं वो कुछ इस प्रकार से होती हैं कि लाइक इसको ऐसे समझना चाहिए कि मान के चलो आपके पास में एक रस्सी है, आपके पास में क्या है, एक रस्सी है, और ये रस्सी को मैंने क्या कर दिया, दो सिरों पर बांध दिया, ये हमारी हो गई रस्सी, इसे बोलते हैं स्ट्रिंग। कई लोग बोले क्या बात है सर जी, हमें तो पता ही नहीं था रस्सी को स्ट्रिंग कहते हैं, है ना। कितने लोगों के मन में आया, सही बताओ ईमानदारी से आया ना? ओके चलो कुछ नहीं, हंस के मन को हल्का फुल्का कर लीजिए। अब देखो मैं क्या बोल रहा हूं, इस रस्सी को यदि मैंने दो सिरों पर ऐसे बांध दिया है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इस रस्सी को पकड़ा बीच में से। अब ये पकड़ने के लिए मेरा हाथ देखो, ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं कि मैं हाथ बनाऊं यहाँ पे, तो आप समझिए क्या हो रहा है उसको समझिए। ये एक दीवार का सिरा, ये दूसरा दीवार का सिरा, दोनों के बीच में रस्सी को बांध दिया, रस्सी को टाइट बांध दिया मैंने, बोला ठीक है। अब इसको मैंने क्या किया, बीच में से पकड़ा और ऊपर पकड़ के खींच दिया, तो क्या होगा, ये रस्सी ऐसे झंझन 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 झनेगी, तो बोलेंगे यस। और जब ऐसे हो रहा होगा तो ये यहां पर है ना एक ऐसा डिजाइन बनेगा, देखो ऐसे डिजाइन में बन रही होगी, ठीक है। अब ये जो डिजाइन होती है ना, इसमें क्या होता है कि ये जो यहां पर देखो और यहां पर देखो, मेनली क्या हो रहा है कि आपने एनर्जी ट्रांसफर करी और कुछ नहीं हुआ है। तो ये तो है, these are the ends of the string, रस्सी के किनारे हैं। और रस्सी के किनारे पर देखिए एम्पलीट्यूड जो होता है, एम्पलीट्यूड का मतलब आपको सिखाया जाता है maximum deviation from the mean position. तो ये रस्सी के लिए देखो ये जो है ये बीच की मीन पोजीशन हो गई, हो गई कि नहीं हो गई, तो आपने बोला यस। तो इससे मैक्सिमम डेविएशन, तो यहां पर तो मैक्सिमम डेविएशन क्या, डेविएशन ही नहीं है, तो यहां पर डेविएशन जो आ रहा है मीन पोजीशन से, deviation from mean position is zero, deviation from mean position is what, zero. और ऐसे पॉइंट को जहां पर डेविएशन जीरो आ रहा है बोला जाता है नोड। क्या बोला जाता है, नोड। मतलब ये जो पॉइंट है आपका, ये कौन सा पॉइंट है, नोड वाला पॉइंट है। अच्छा यहीं पर है कि यहां पर भी है, तो यहां पर भी क्या है, नोड। और ऐसा पॉइंट जहां पर आपका डेविएशन मैक्सिमम है, तो मैक्सिमम सेंटर में है, तो इसे बोला जाता है एंटी नोड। इसे क्या बोला जाता है, एंटी नोड। मतलब एंटी नोड क्या है, deviation from mean position is maximum, deviation from mean position is maximum, तो इसे बोला जाता है एंटी नोड। तो बेसिकली ये जो कहानी यहां पर निकल के आ रही है, तो वो कहानी को कैसे रिलेट किया है उन्होंने, तो बोला कि भैया देखो जब ये नोड वगैरह बन रहे हैं तो यहां पर क्या हो रहा है कि जैसे ही यहां पर एनर्जी का ट्रांसफर हुआ तो स्ट्रिंग के अंदर में वेव्स बनी, और ये जो वेव्स हैं उनका हुआ इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस का मतलब है कि एक वेव दूसरे वेव के ऊपर सुपर इंपोज हुई और इसके कारण से क्या हुआ कि इंटरफेरेंस हुआ। और इंटरफेरेंस में क्या होता है कि ये चीजें जुड़ती हैं, मतलब एम्पलीट्यूड से एम्पलीट्यूड जुड़ेगा तो कहीं पर मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होगा, कहीं पर मिनिमम एम्पलीट्यूड होगा। तो कई लोगों को ये कहानी परेशानी वाली लग रही होगी। बेसिकली ये सारा पोर्शन जो है वो वेव्स चैप्टर का है। अब जिनको वेव्स चैप्टर आता है, जिनको eleventh स्टैंडर्ड पढ़ा हुआ है, वेव्स पढ़ा हुआ है, उनके लिए पॉइंट आसान है, लेकिन बाकी लोगों के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। तो ऐसा होने पर ये जो बनती है इसे कहा जाता है स्टेशनरी वेव। इसे क्या कहा जाता है? स्टेशनरी वेव, ठीक है। अब बिल्कुल सेम उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बताया de Broglie sir ने कि देखो ये आपका एक इलेक्ट्रॉन जहां पर चक्कर लगाएगा, ये इसका न्यूक्लियस हो गया, और यहां पर इस ऑर्बिट के अंदर में इलेक्ट्रॉन को चक्कर लगाना है। जब इलेक्ट्रॉन को चक्कर लगाना है तो जब इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाएगा तो वो चक्कर कुछ ऐसे ऐसे, अब देखो ये मेरा बना है क्या सही से, अरे वाह काफी हद तक अच्छा बन गया। ये एक साइड और ये दूसरी साइड बना लेते हैं, ठीक है। ये डायग्राम है। तो देखो इस वाले हिस्से को देखो, ये वाला जो हिस्सा है ना, यहां पर देखो मैंने क्या किया, यहां से लेकर के यहां तक का हिस्सा, बीच में हरी लाइन है तो वो ओरिजिनल पोजीशन थी रस्सी की, ठीक ही नहीं, मैंने बोला यस। और जब मैंने उसको खींचा, पुल किया और छोड़ दिया तो वो मैंने क्या बोला, रस्सी झनझनाएगी, तो वो कैसा बन गया, यहां पर एक लूप बन गया। क्या बन गया? एक लूप बन गया। और ये जो लूप होती है, लूप जो बना है इसे बोला जाता है स्टेशनरी वेव या स्टैंडिंग वेव। क्या बोला जाता है? स्टेशनरी वेव या स्टैंडिंग वेव। स्टैंडिंग मतलब खड़ी हुई, मतलब वो अपनी जगह पर रुकी हुई होती है, एनर्जी का ट्रांसफर इधर से उधर नहीं होता है। बात समझ में आ रही है? तो वो अपनी जगह पर ही है। क्लियर है ये पोजीशन? बात समझ में? स्टैंडिंग वेव मतलब स्टेशनरी वेव। बेसिकली देखो वेव का मतलब क्या है, wave is nothing but the disturbance, मतलब आप डिस्टरबेंस करते हो। एक रस्सी को लिया आपने, और थोड़ा सा समझा देता हूं यहां पर, ये भैया देखो ये ऐसे मेरा ये है, मेरे पास में ये रस्सी है, यहां पर आपने पकड़ा और ऐसे एक झटका दे दिया, तो क्या किया आपने, यहां से एनर्जी को ट्रांसफर किया, और जब ये झटका दिया तो आपने बेसिकली डिस्टरबेंस प्रोड्यूस किया। डिस्टरबेंस प्रोड्यूस करने के लिए आपने क्या किया, आपने एनर्जी का इस्तेमाल किया, और ये जो एनर्जी यहां पर दे रहे हो आप इस किनारे पर, ये धीरे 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 यहां पे चलती हुई आगे की तरफ सरक रही है। तो ये जो एनर्जी का ट्रांसफर हुआ ये वेव के फॉर्म में हुआ। लेकिन यहां पर जहां पर स्टैंड स्टैंडिंग वेव बन रही है, जो मैं बोल रहा हूं ना, इसे क्या बोल रहा हूं, स्टैंडिंग वेव या स्टेशनरी वेव, तो इसमें क्या हो रहा है, एनर्जी का ट्रांसफर लेफ्ट टू राइट नहीं हो रहा है, बस आपके जो पार्टिकल्स हैं वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे तो कर रहे हैं, लेकिन वो ऊपर नीचे करते हुए आगे नहीं सरक रहे हैं। लेकिन जो यहां पर आपने क्या किया, यहां पर जब ऐसा किया, देखो आपने ऐसे झटका दिया दिया झटका तो यहां के पार्टिकल ऊपर नीचे हुए, मैंने बोला यस। ये जो पार्टिकल ऊपर नीचे हैं यही ऊपर नीचे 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 आगे तक जा रहा है कि नहीं जा रहा है? मैंने बोला यस। लेकिन ये कब जा रहा है? जब आपका एक सिरा खुला हुआ है। देखो एक सिरा खुला हुआ है, एक बांधा हुआ है, लेकिन जब दोनों बंद गए हैं तो ऊपर नीचे तो हो रहे हैं, लेकिन ये ऊपर नीचे वाली जो जाने वाली बात है वो कहीं आगे पीछे सरक नहीं रही है। बात समझ में आ रही है? वो वहीं की वहीं हो रही है, तो उसे स्टैंडिंग वेव बोला है। तो यही कहानी होती है इस इलेक्ट्रॉन के साथ में। अब ये जो कहानी होती है इसके लिए हम लोग क्या बोलते हैं कि भैया ये तब होती है जब इसका जो सरकमफेरेंस है, इसका जो सरकमफेरेंस है वो वेवलेंथ का सरकमफेरेंस जो है, circumference equals to integral multiple of integral multiple of wavelength, मतलब टू पाई are, अरे टू पाई are बराबर एन इंटू लैम्बडा, ये सॉरी एच लिख दिया मैंने यार, एन इंटू लैम्बडा, ये सिचुएशन निकल के आती है। तो हमारे पास में ये सिचुएशन बनती है, कौन सी वाली? ये वाली, जिसे इससे मैंने रिलेट करके दिखाया है। बात में स्टैंडिंग वेव का कॉन्सेप्ट। तो अब देखो क्या हो रहा था वहां पर, एक पॉइंट और आ रहा था, वो क्या आ रहा था कि आपको यदि बोर के पोस्टुलेट में मालूम होगा कि वो क्या बोल रहे थे कि एनर्जी क्या होते जा रही है, इलेक्ट्रॉन यदि घूम रहा है तो उसने एनर्जी खर्च करनी पड़, एनर्जी खर्च करता चला जाएगा एनर्जी उसकी, क्योंकि चलता हुआ मैक्सवेल ने बोला था ना कि if a charge particle is moving then it will emit the radiation and if it is emitting the radiation it definitely, इसका मीनिंग ये है कि धीरे कुछ समय के पश्चात में तो इसकी एनर्जी क्या हो जानी चाहिए, खत्म हो जानी चाहिए। लेकिन डी ब्रॉगली के हाइपोथेसिस ने, मतलब डी ब्रॉगली सर ने यहां पर इसको प्रॉपरली अच्छे से और अच्छे से एक्सप्लेन किया कि भैया वो क्यों नहीं गिर पा रहा है, क्योंकि बोर सर ने तो सिर्फ इतना बोल के छोड़ दिया कि भैया इलेक्ट्रॉन उन्हीं ऑर्बिट में चक्कर लगाता है जहां पर उसका जो एंगुलर मोमेंटम है वो एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल है, लेकिन ये आएगा कहां से? तो भैया टू पाई are बराबर एन इंटू लैम्बडा का कॉन्सेप्ट समझ में आया कि भैया जो सरकमफेरेंस है वो इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ वेवलेंथ होगा, तो हमारे पास में ऐसी सिचुएशन बनेगी कि इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहा है, particle nature along with the dual nature, और यहां पर हमने माना है कि जो इलेक्ट्रॉन है उसकी जो स्पीड है लाइट की स्पीड के कंपैरिजन में क्या है, छोटी है। और वो बात हम लोग जानते भी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑर्बिट में zero point one times of the light की स्पीड से चल रहा होता है, तो काफी छोटी स्पीड हो गई। मैंने बोला यस। तो इस केस में हमारे पास में जो इलेक्ट्रॉन है उसका पार्टिकल नेचर के हिसाब से डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस हम लोग लिखेंगे लैम्बडा बराबर एच अपॉन पी। तो अब हमारे पास में दो इक्वेशंस यहां पर तैयार हो चुकी हैं, एक है टू पाई are बराबर एन लैम्बडा और दूसरी है यहां पर लैम्बडा बराबर h upon p. So therefore I can write that two pi r बराबर N into H upon P, और P को मैं लिख सकता हूं m into we, तो हमारे पास में आएगा टू पाई are बराबर N H upon M V. अब इधर उधर एडजस्ट कर लीजिए तो देखो क्या हो जाएगा, एम we are बराबर एम we are बराबर N H upon two pi. तो ये इसका प्रूफ भी हो गया। क्लियर है, एम we are बराबर N H upon two pi. तो ये ये कारण है यहां पर आने का। तो बीच में तो वेव्स का कॉन्सेप्ट था। देखो एक बात सुनिए, जिनको वेव्स का कॉन्सेप्ट अच्छे से याद है आता है उन्हीं के लिए ये सिंपल है, अदरवाइज कई लोगों को इसमें थोड़ी सी परेशानी हुई होगी कि अचानक से सर स्टैंडिंग वेव वगैरह कौन कौन से टर्मिनोलॉजी यूज करने लग गए। बट क्या है, कुछ चीजें थोड़ी बहुत इंटर रिलेटेड रहती ही हैं, ठीक है। And we are preparing for NEET, तो we are considering that you know some of the concept from eleven. Now ये बात समझ में आ गई है, क्लियर हो गया है यहाँ पर फंडा क्या है, कैसे मैंने वो झंझनाहट वाली बात करी, वेव्स वाली बात करी, एनर्जी डिस्टर्बेंस, एनर्जी का आगे चलने की बात करी, क्लियर है। सो, अब यहां पर देखो पॉइंट क्या आया था कि जब ये स्टैंडिंग वेव बनती है तो एनर्जी आगे पीछे नहीं जाती है। तो हमने यहां पर क्लियरली देखा कि जब इलेक्ट्रॉन चल रहा है तो वो कुछ ऐसे ऐसे चल रहा है, मतलब ऐसे इलेक्ट्रॉन चल रहा है जिसके कारण उसका एनर्जी एमिट नहीं होती है। क्लियर है। अब ये जो एनर्जी एमिट होती है वो तभी होती है जब उसको बाहर से कहीं एनर्जी मिले और वो एनर्जी लेके हायर एनर्जी ऑर्बिट में जाए और वहां से वापस से जब जंप करके वापस अपने एनर्जी लेवल पे आएगा तो फिर फोटोन के फॉर्म में एनर्जी निकलेगी। क्लियर है, are you sure? सो इसी के साथ में बेटा हमारा ये चैप्टर जो है एटम्स थियोरेटिकली पूरी तरह से समाप्त होता है। और इसमें हम लोगों ने बहुत सारे जो क्वेश्चन किए ना वो अपने आप ही में ही क्वेश्चन है, जो थियरी है वही क्वेश्चन भी है, बाकी इसमें प्रैक्टिस का खेल है। मैंने पूछा आपसे, सिंपल सी बात है, मैंने पूछा आपसे रेडियस बतानी है तो रेडियस कैसे बताओगे, तो भैया zero point five three N square by Z है। अब मैंने बस एन और जेड की वैल्यू तो पुट करनी है, और कुछ है क्या? नहीं, कुछ भी नहीं है। क्लियर है, श्योर है? मैंने बोला ठीक है। अच्छा, मैंने बोला वेलोसिटी की बात करें, इलेक्ट्रॉन की velocity two point two into ten to the power six into Z by N होता है, जेड और एन की वैल्यू पुट करके निकल जाएगी। एनर्जी के भी minus thirteen point six into Z square by N square लिखोगे तो आपको एनर्जी मिल जाएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। यही सवाल है और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं, और उतना ही आपने Chemistry में भी ऑलरेडी किया हुआ होता है। सो, आज के लिए बेटा यहां पर हम कह सकते हैं कि एटम चैप्टर थियोरेटिकली पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। आज हम लोग यहां पर समय सीमा समाप्त हो चुकी है, तो हम लोगों को यहीं पर रुकना पड़ेगा। सो, आज के लिए बस इतना ही, मुलाकात होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो, तब तक के लिए धन्यवाद।